हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको sabudana Vada बनाकर बताऊंगी। तो चलिए देखिए, मैंने रात को एक cup sabudana भिगो कर रख दिया था, ठीक है, फूला हुआ एकदम ऐसे दबाने पर दबना चाहिए कि हमारा साबूदाना अच्छे से भीग गया है। तो उसके लिए वन थर्ड cup मैंने भुनी हुई मूंगफली ले लिया, उसको सब ग्राइंड करूँगी। दो चम्मच cornflour और पिसे पिसा हुआ शक्कर दो चम्मच और आधा नींबू चाहिए, हाँ एक नींबू ऐसे रखी हूँ, kali mirch का पाउडर और garam masala आधा चम्मच, एक चम्मच kali mirch का पाउडर, फिर नमक और दो उबले हुए आलू। मीडियम साइज़ का होगा तो उबले हुए दो आलू ले लेना, नहीं तो तीन लेना। और अदरक और हरी मिर्च ये सबको भी मैं पीस लूँगी। देखिए इसको मैंने अभी ग्राइंड कर दिया, अब उसमें डाल दी हूँ साबूदाना में, ठीक है। ये मूंगफली का दरदरा ऐसा पीसना चाहिए। फिर शक्कर भी पीस दी, उसमें डाल दूँगी। अब इसको भी पीस दी हूँ मिर्च और अदरक को, एक चम्मच अदरक और मिर्च का पेस्ट डालेंगे। अब थोड़ा थोड़ा मैं डाल रही हूँ, एक चम्मच डाल दिया अदरक और मिर्च का पेस्ट। फिर हमें जो दो चम्मच लिए थे शक्कर, उसको भी मैं पीस दी हूँ, उसको भी अभी डाल दूँगी। जो सारा सब दो चम्मच लिए थे दिखाई थी आपको, वो सब अभी डाल दूँगी। शक्कर को पीस कर वो भी डाल दी दो चम्मच, और, और दो चम्मच cornflour, और फिर आलू को ग्रेट करके डालूँगी। और ये जो kali mirch का पाउडर ये भी डाल दूँगी, और थोड़ा सा आधा चम्मच जीरा पाउडर। देखिए मैंने अभी आलू को भी ग्रेट कर दिया, अब इसमें डाल दी। आप भी इस, इस तरह ग्रेट करेंगे तो अच्छे से होता है। और देखिए अभी पिसा हुआ शक्कर, garam masala एक चम्मच और cornflour दो चम्मच और जीरा पाउडर थोड़ा सा और kali mirch का पाउडर एक चम्मच, उसी में मैं मिक्स की थी। ये सबको अब नींबू का भी मैं निचोड़ दी थी, नींबू आधा, ठीक है, आधा नींबू थोड़ा सा चुटकी, मतलब अगर चाहिए तो ले लेना, नहीं तो इसके जगह अमचूर पाउडर एक चम्मच, नहीं तो आधा चम्मच डाल देना, बहुत टेस्ट लगता है, आप करके इसे देखिए। फिर मैंने अच्छी तरह से सब मिक्स कर दिया, ठीक है। ऐसे ही अभी मैं प्लेट ले लूँगी, सब ऐसे बना बना कर उसमें रखूँगी। सब पूरा बन जाने के बाद ही आप oil गरम करके उसमें तलिएगा, नहीं तो पूरा ऐसे हाथ में चिपक जाता है ना, चिकट चिकट ऐसा लगता है। तो इसी वजह से सब पहले ऐसे मीडियम साइज़ का ऐसा सब बना कर रख देंगे जितना अपने को चाहिए, और छोटा चाहिए तो छोटा भी बना सकते हो, मैं मीडियम साइज़ का बनाई हूँ। इस तरह सारे मेरे आठ दस बन गए। अब मैं तलने के लिए चलती हूँ। ऐसे बनाते हैं, ठीक है। तो कोई झंझट नहीं होगा, कुछ नहीं, आराम से। नहीं तो एक हाथ में ऐसा ये लगा हुआ होगा और फिर एक एक करके तलोगे तो टाइम लगेगा, इसलिए सब एक साथ ऐसे कर देंगे, रख देंगे, दस बारह हो जाएगा। फिर हम तलने के लिए चलते हैं। तेल अब एकदम गर्म हो गया, मीडियम गर्म होना चाहिए, नहीं तो पूरा डालते ही काला हो जाएगा, ठीक है। ऐसे ज़्यादा डार्क ब्राउन नहीं करने का, लाइट ब्राउन करके ही तेल मतलब तल कर इसको निकालने का, और कोई भी हरी चटनी या टमाटो सॉस के साथ सर्व करने का।
अगर ये पसंद आए तो लाइक करिए और फुल वॉच करिए, फिर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना चाहे तो कर सकते हो, वरना आपकी मर्ज़ी, ठीक है। लेकिन ये आप कोई भी त्यौहार में ये खाकर करके देख सकते हो, खाकर देखिए बहुत टेस्ट लगता है, बाहर से भी डबल लगता है ये। देखिए इस तरह से लाइट ब्राउन हुआ, इसी स्टेज में हम निकाल लेंगे, नहीं तो ज़्यादा ब्राउन होता है तो काला काला लगता है, अच्छा नहीं लगता है। और हम बाहर से भी लाते हैं तो इसी प्रकार का रहता है, ऐसे ही कलर में, ऐसे ही और सेका हुआ रहता है, तला हुआ। मैं एक ऐसे ब्राउन करके रखी हूँ, लास्ट में मैं आपको बताऊंगी, वो ज़्यादा टेस्ट नहीं। इसी तरह से आप तल कर निकालोगे तो बहुत ज़्यादा टेस्ट लगता है, ठीक है। ऐसे मैं सारे तल के निकाल ली हूँ, मैं जितना बनाई थी सब पूरा हो गया है। अब मैं आपको और दो तीन जो चार बचे हैं उसको भी तल कर दिखा दूँगी। आप ऐसा करिए और टेस्ट नहीं लगेगा तो मुझे पूछना, बहुत ही टेस्ट लगता है, ठीक है। जैसे मैं की हूँ इसी तरह से आप करिएगा। मीडियम फ्लेम में इसको ऐसे करके निकालिएगा आप, क्योंकि इसमें नींबू डाला हुआ है आधा चम्मच, और ये हेल्दी भी फूड है, हेल्दी एकदम, क्योंकि साबूदाना है, sabudana potato है, ठीक है ना। और इसका कॉम्बिनेशन नींबू, शक्कर और ये नमक का इतना अच्छा लगता है, आप करके देखिए बहुत ही टेस्ट लगता है ये, ठीक है। आप ऐसे करके मैं देखिए सारा मेरा हो गया, अब मैं करके सर्व कर दूंगी कोई भी ग्रीन चटनी के साथ, ठीक है, आप खा सकते हो। देखिए एक ब्राउन हो गया तो वो ज़्यादा अच्छा नहीं लगता है मुझे, नॉर्मल जैसा हम क्रीम कलर के होने की तरह ही नॉर्मल ब्राउन होगा, तभी इस स्टेज में आपको सारा करके निकाल लेना है। और दो दिन क्या, बहुत ही दो दिन तक एकदम अच्छा लगता है, कोई बासी नहीं लगता, बहुत स्वादिष्ट लगता है। दूसरे दिन खाओगे तो आप और टेस्ट लगेगा ये, ठीक है। ऐसे मेरे सारे हो गए हैं। अब मैं कोई भी ग्रीन चटनी के साथ या सॉस के साथ आप इसको ले सकते हो, मीठी चटनी के साथ खा सकते हो, तीखी हो या मीठी हो, एज ए विश, ठीक है। Like, share and comment and subscribe my channel. अब मैं सर्व कर दी हूँ, देखिए कितना अच्छा लग रहा है ना, खाने में भी उतनी स्वादिष्ट है, हेल्दी है, ठीक है। आप लाइक करिए, मैं आगे और।